Hi everybody, welcome back to my channel. My name is Diksha Budhiraja. आज हम चैप्टर थर्ड रीड करेंगे। The chapter name is tit for tat. Tit for tat का मतलब है जैसे को तैसा। बिफोर we start, start करने से पहले इसमें थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दे रखा है, कोई अपनी इन्होंने सजेशन दे रखा है। Let's read it. Suppose, suppose मतलब मानो, वन ऑफ your friends, तुम्हारे दोस्तों में से कोई एक दोस्त, was going to his granny's house. वो ग्रैनी हाउस मतलब दादी का घर भी कह सकते हो, नानी का घर भी कह सकते हो, वो वहाँ जा रहा था फॉर फ्यू डेज, कुछ दिनों के लिए। ही गेव you, उसने आपको दिया his favourite toy, उसका जो मनपसंद टॉय था, खिलौना था, वो दिया आपको। For keeping safe till he returned, उसने आपको इसलिए दिया ताकि आप उसे सुरक्षित रख सको और जब वो आए वो आप, आप उसको रिटर्न कर सको। While your friend was not in town, जब आपका जो दोस्त था वो टाउन में नहीं था, you played with it, आपने उसके साथ खेला, and you liked it very much, और तुम्हें बहुत ही ज़्यादा वो चीज़ पसंद आई, उसका जो टॉय था वो बहुत ज़्यादा पसंद आया। अब क्वेश्चन ये है, when he returned, जब वो वापस आया, ही आस्क्ड you, उसने आपसे पूछा, to give his toy back, कि वो जो टॉय था, जो खिलौना दिया था, वो वापस दे दो। What would you do, आप क्या करोगे? There are three options are given there बेटा, let's read it first. A one is you wouldn't return it and make excuses, तुम वापस नहीं दोगे और बहाने बनाओगे। First, that is very bad. B पे चलते हैं, you would return it immediately, आप जल्दी से जल्दी वापस दे दोगे, that is quite nice. And the third one is you would pay him money for his toy but wouldn't return it, that is very bad, कि तुम जो है उसे पैसे दे दोगे उस टॉय के बदले और वापस नहीं दोगे। इन तीनों में से बी ऑप्शन सबसे बेस्ट है कि जब वो आएगा आप उसे वापस कर दोगे, you would return it immediately, that's it. तो B option is correct. Now we will read the story of this chapter. देखिए, let's read the story. Once there lived a merchant named Hira Lal in a city. एक बार एक मर्चेंट रहता था, मर्चेंट मतलब व्यापारी, जिसका नाम हीरा लाल था। इन अ सिटी, शहर में। एक बार एक व्यापारी जिसका नाम हीरा लाल था वो शहर में रहता था। He was once a rich man, मतलब एक बार की बात है कि वो बहुत ही ज़्यादा अमीर हुआ करता था, बट लेकिन he got a big loss in his business. Business होता है व्यापार, बिग लॉस मतलब बहुत ज़्यादा या बहुत बड़ा नुकसान। एक बार क्या हुआ कि वो बहुत रिच हुआ करता था, लेकिन उसे बिजनेस में बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। He turned into a poor man. फिर वो क्या हो गया, बहुत ही ज़्यादा गरीब हो गया। पुअर मतलब गरीब, मैन मतलब व्यक्ति या आदमी, ये दोनों कह सकते हो आप। The time and the situation were not in his favour. जो समय था और स्थिति थी, सिचुएशन का मतलब होता है स्थिति, जो उसकी कंडीशन थी, were not in his favour. Favour होता है मतलब हक में, उसके हक में नहीं थी क्योंकि सब अगेंस्ट थी चीज़ें, क्योंकि वो अब गरीब हो गया था तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस कर रहा था। ही थॉट that, उसने सोचा, he should go to a foreign country. वो कहाँ जाएगा, फॉरेन कंट्री में जाएगा, मतलब विदेशी कंट्री, विदेशी, विदेश में जाएगा। टू अर्न सम मनी, कुछ पैसा क्या करने, इकट्ठा करने। अर्न का मतलब कमाना होता है, तो कुछ पैसा कमाने के लिए वो फॉरेन कंट्री जाएगा। ही सोल्ड, उसने बेच दी, whatever he possess to repay his debts. Debts का मतलब होता है उधार, या ये कह सकते हो कोई कर्जा। तो उसने जो भी उसके पास था ना, उसने सब कुछ बेच कर जो अपना कर्जा है वो तो उतार दिया। And started preparing to go to foreign country. और क्या किया, अपने आप को रेडी कर लिया फॉरेन कंट्री में जाने के लिए, मतलब विदेश में जाने के लिए। The only thing that he didn't sell was a heavy iron beam weighing about 100 kilograms. कहता है सिर्फ उसने एक ही जो चीज़ थी वो नहीं बेची थी, वो क्या थी, आप पिक्चर में देख रहे हो, एक हैवी, हैवी मतलब भारी, आयरन बीम होता है एक, एक तरह से कह सकते हो जो लोहे का मोटा सा सरिया कह सकते हो, जो जिसकी जो, अ, वज़न था वो था 100 kilogram. Before leaving for the foreign country, कहता है कि फॉरेन कंट्री जाने से पहले he went to meet his best friend, वो गया अपने बेस्ट फ्रेंड से मिलने जिसका नाम था Mahendra. Mahendra was very sad to know about his friend's misery. Mahendra जो था वो बहुत ही ज़्यादा उदास हो गया या दुखी हो गया जब उसे अपने दोस्त की दुखी अवस्था के बारे में या दुर्गति के बारे में पता लगा। माइजरी दुखी अवस्था को भी कह सकते हैं, दुर्गति को भी कह सकते हैं। तो उसे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट है when he heard that, जब उसने सुना that Hira Lal was going to abroad, he said. अब यहाँ बात महेंद्र की हो रही है। महेंद्र ने जब सुना कि हीरा लाल जो है विदेश जा रहा है, he said, उसने कहा, डियर फ्रेंड, प्रिय मित्र, my best wishes are with you, मेरी शुभकामनाएँ तुम्हारे साथ हैं। प्लीज़ टेल मी, कृपया मुझे बताइए, if there is any way in which I can help you, कोई ऐसी मतलब रास्ता बताइए या कोई ऐसा बताइए कि जिससे मैं आपकी मदद कर पाऊँ।
हीरा लाल रिप्लाइड, हीरा लाल ने जवाब दिया। रिप्लाइड का मतलब जवाब देना होता है, जैसे कि आंसर्ड, दोनों सेम ही है। Thanks for your good wishes, धन्यवाद आपकी शुभकामनाओं के लिए। You can help me if you want, तुम मेरी मदद कर सकते हो अगर तुम चाहो तो। How can I help you my friend, asked Mahendra. Mahendra ने पूछा, मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ मेरे मित्र, मुझे बताइए। हीरालाल सेड, हीरालाल ने कहा, I have a very heavy iron beam which I can't take with me. मेरे पास एक भारी आयरन बीम है जो मैं अपने साथ नहीं ले जा सकता। आई वॉन्ट यू, मैं चाहता हूँ तुमसे, you to keep it with you until I come back. तुम अपने पास रख लो जब तक कि मैं वापस आ नहीं जाता। नो प्रॉब्लम डियर फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं मेरे प्रिय मित्र। गिव इट टू मी, मुझे दे दो। I will keep it safe, मैं उसे अच्छे से रखूँगा। You can take it back whenever you return from abroad. तुम मुझसे वापस ले सकते हो जब तुम्हें लगे कि तुम्हें मुझसे वापस लेना है, तुम ले सकते हो, जब भी आपका मन करे मुझसे वापस ले सकते हो। रिप्लाइड महेंद्र, महेंद्र ने जवाब दिया। Hiralal thanked him and left for abroad. Hiralal ने उसे धन्यवाद किया और अब्रोड की तरफ चल दिया, मतलब वहाँ चला गया। गाइज ये हमने one and half page almost किया है, बाकी हम कल करेंगे। यहाँ तक आप अच्छे से रीड कर लीजिए। Thank you so much.